यह वीडियो केवल शैक्षणिक उद्देश्यों के लिए बनाया गया है। यदि इस वीडियो में किसी प्रकार की कोई गलती होती है या किसी को भी ठेस पहुंचती है तो उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं विजयपाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel simple maths for you में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि ये चैनल हमने बनाया है mathematics की नॉलेज को आप सभी तक पहुंचाने के लिए, और आप सभी के प्यार भरे सहयोग से हम अपने इस उद्देश्य में काफ़ी हद तक कामयाब हो रहे हैं। इसी प्रकार आपका सहयोग बनाते रहिए, हमारे वीडियोस देखते रहिए, सीखते रहिए और हमें अपने उद्देश्य की ओर आगे बढ़ाते रहिए। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो आधारित है अलजेब्रा यानी बीज गणित की जो वीडियो सीरीज चल रही है उस पर। उसमें 9 लेसन हमने देख चुके हैं और 9 लेसन में हमने जाना कि बीज गणित क्या होती है, कैसे होती है, क्या इसका बेसिक होता है और समीकरण के बारे में, बहुपद के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ा। पिछले वीडियोज़ में यानी 8वें और 9वें लेसन में हमने द्विघात समीकरण के बारे में पढ़ा, उसको हल करने की विधियों के बारे में पढ़ा, उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूत्र श्रीधर आचार्य सूत्र के बारे में पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे आज के वीडियो में द्विघात समीकरण के जो मूलों की प्रकृति है, जो उनके हल निकलते हैं, जो उनके सॉल्यूशन निकलते हैं, वो किस प्रकार निकलते हैं, उनके मूलों की क्या प्रकृति है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। कक्षा 10 के अंदर भी ये वीडियो है, उसके बाद 11वीं 12वीं और आगे भी ये काम आता है। तो अगर आप गणित के स्टूडेंट हैं और आप मैथ्स पढ़ते हैं, मैथ्स आपके कहीं ना कहीं सिलेबस को कवर करती है, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लास्ट तक देखिए, फुल आवाज़ में देखिए, अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए ताकि आपको हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति हम आज पढ़ेंगे। द्विघात समीकरण क्या होती है, इसका जो मानक रूप होता है क्या होता है, हमने पहले पढ़ा था, एक बार मैं फिर आपको बता देता हूँ। ये सपोज मैंने कोई समीकरण लिखी ax² plus bx plus c is equal to 0। ये एक द्विघात समीकरण है क्योंकि यहाँ पे x की अधिकतम घात 2 है। चर जो है यहाँ पे मैंने x काम में लिया है, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं चर दूसरा काम में लेता, सपोज मैंने चर y काम में लेता, तो ये समीकरण इस प्रकार हो जाती। एक ही बात है, समीकरण वही है, सिर्फ चर x की जगह चर y आ गया, कोई भी एक चर होना चाहिए। द्विघात समीकरण है, अधिकतम घात 2 है, फिर घात 1 है, फिर अचर पद है, फिर 0 है। ए बी सी जो है वो इनके गुणांक है। ए है वो x² का या y² का गुणांक, बी है वो x का गुणांक और c है वो अचर पद, is equal to में 0। इक्वल लगा हुआ है, इसका मतलब ये समीकरण है। अगर हम इसको छुपा लेते हैं, इक्वल नहीं होता तो ये द्विघात बहुपद कहलाता, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने इसको हल करने का एक सूत्र पढ़ा था, श्रीधर आचार्य, बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र था। उसको एक बार मैं वापस देखता हूँ। मैं एक बार वापस उस सूत्र को लिखता हूँ, x is equal to Minus b plus minus b square minus 4ac upon 2a, ये मैंने एक सूत्र लिखा था इनको हल करने का, ठीक है। ए बी और सी क्या होते हैं? ए होता है एक्स स्क्वायर या वाई स्क्वायर का गुणांक, बी होता है एक्स का या वाई का गुणांक और सी होता है अचर पद। वो यहाँ रख के जब हम इसको हल करेंगे तो हमारे पास इसका जो उत्तर होगा, इसके जो द्विघात समीकरण के जो हल होंगे, जो हम उन्हें मूल भी बोलते हैं, वो हमारे पास आ जाएंगे। अब जब हम इसके हल निकालेंगे तो हमारे पास इसके दो हल निकलेंगे। कितने हल निकलेंगे? दो। वो दोनों हल कैसे होंगे? क्या दोनों वास्तविक होंगे? क्या दोनों हल वास्तविक ना होकर के काल्पनिक होंगे? क्या दोनों समान होंगे? कैसे होंगे? ये सारी जो चीज़ें हैं ये कहलाती हैं उन मूलों की प्रकृति। कैसे कहलाती है? उन मूलों की प्रकृति, कि वो दोनों जो हल होंगे या दोनों जो मूल होंगे वो कैसे होंगे, उनकी प्रकृति क्या होगी? क्या वो वास्तविक होंगे, क्या वो काल्पनिक होंगे, क्या वो समान होंगे, क्या वो असमान होंगे, तो कैसे होंगे, ये कहलाती है उनकी प्रकृति। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसको हल करते हैं। हल करने पर जो दो आंसर आते हैं फिर हम उन्हें देखते हैं कि वो कैसे होंगे। इसके लिए बिना हल किए, यानी हम बिना हल किए ही बता सकते हैं, बिना हल किए हम बता सकते हैं कि इसको मूलों की प्रकृति कैसी होगी। कैसे, अभी देखते हैं। देखो यहाँ पर जो है minus b plus minus 2a, ये जो वैल्यू है ये वाली b square minus 4ac, ये है जो है वैल्यू, ये वैल्यू सबसे इंपॉर्टेंट है। जितना भी खेल हो वो सारा इसी पर डिपेंड है। ये वैल्यू ही निर्धारित करती है कि जो मूल होंगे वो समान होंगे या असमान, क्योंकि नीचे 2 है, आगे माइनस बी है, प्लस माइनस के बाद यही वैल्यू है और इसी से डिसाइड होता है कि मूल कैसे होंगे। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो ये वैल्यू है b square minus 4ac, b square minus 4ac, ये जो वैल्यू है इसको हम बोलते हैं डेल्टा या डी, इसको डी से व्यक्त करते हैं, ठीक है। डी से व्यक्त क्यों करते हैं, इसको हम बोलते हैं डेस्क्रिमिनेंट, डेस्क्रिमिनेंट या डिस्क्रिमिनेंट भी उसको बोलते हैं, हिंदी में इसको बोलते हैं विविक्त कर। क्या बोलते हैं? विविक्त कर, क्योंकि ये अकेला ऐसा एलिमेंट है delta b square minus 4ac जो पूरे मूलों की प्रकृति को बयां करता है, उसे डिक्टेट करता है, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, D delta is equal to b square minus 4ac। यानी हम यहाँ पर लिखते हैं d is equal to b square minus 4ac, यानी हम इस डी का मान अगर निकाल लें तो ये मान हमें बताएगा कि किस प्रकार से उसके जो मूल होते हैं वो वास्तविक होते हैं, काल्पनिक होते हैं या असमान होते हैं, समान होते हैं, जो भी होते हैं वो, ठीक है। अब इस पर कैसे डिपेंड करता है, इसके लिए तीन कंडीशन है, इसके लिए कुछ विशेष स्थितियां हैं जो आपको याद रखनी है, कुछ विशेष स्थितियां हैं जो आपको याद रखनी है। तीन स्थितियां, पहली, दूसरी और तीसरी, यहाँ हम तीनों डिस्कस करेंगे। देखिए b square minus 4ac का आप मान निकालोगे, बी, ए और सी, ए बी सी के मान वही है जो समीकरण में एक्स स्क्वायर का गुणांक है, वाई एक्स का गुणांक है, अचर पद है, वो आप यहाँ पे रखोगे, b square minus 4ac की वैल्यू निकालोगे। तो यहाँ पे क्या होगा, b square minus 4ac की जो वैल्यू है या तो ग्रेटर देन 0 आएगी, ग्रेटर देन 0 का मतलब कोई बड़ी बड़ी संख्या, या इक्वल 0 आएगी यानी कि 0 के बराबर, या लेस देन 0 आएगी। इन तीन कंडीशन में से ही b square minus 4ac की वैल्यू आ सकती है। या तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो 0 से बड़ी होगी पॉजिटिव, या इसकी वैल्यू 0 के बराबर होगी 0, या इसकी वैल्यू 0 से छोटी होगी यानी नेगेटिव, ये होगी। तो जब ये तीन कंडीशन आए तो इन तीनों कंडीशन में ही आपको बताना है कि मूलों की प्रकृति क्या क्या होती है। कैसे, देखो, जब b square minus 4ac की वैल्यू ग्रेटर देन 0 है यानी 0 से बड़ी है, तब मूल जो होंगे वो वास्तविक होंगे। क्या होंगे? वास्तविक होंगे और असमान होंगे। ये आपको याद रखना है। मूल वास्तविक होंगे, वास्तविक का मतलब असली जो वैल्यू है, रियल नंबर है, वो आएंगे। असमान का मतलब है दोनों मूल अलग अलग होंगे, दोनों मूल एक जैसे नहीं होंगे, दोनों मूल क्या होंगे, अलग अलग होंगे। ठीक है। सेकंड कंडीशन है b square minus 4ac equal to 0। जब b square minus 4ac का मान 0 आए तब मूल क्या होंगे, तब मूल वास्तविक होंगे, तब मूल क्या होंगे, वास्तविक और समान होंगे। अब यहाँ पे देखो ग्रेटर देन 0 और इक्वल 0 में मूल तो वास्तविक है, लेकिन ग्रेटर देन 0 में असमान होंगे, दोनों मूल अलग अलग होंगे, दोनों जो आंसर निकलेंगे वो अलग अलग निकलेंगे। जबकि इक्वल 0 में जो दोनों मूल होंगे वो क्या होंगे, समान होंगे, दोनों जो मूल निकलेंगे वो क्या निकलेंगे, एक जैसे निकलेंगे। ठीक है। और b square minus 4ac है वो लेस देन क्या होगा, 0। अगर वो लेस देन 0 है तो मूल क्या होंगे, काल्पनिक होंगे। और जब काल्पनिक मूल होंगे, इमेजनरी होंगे, तो इसका मतलब वो इमेजनरी है, उनकी कोई वो नहीं है, ये सिर्फ आयोटा की फॉर्म में होंगे। वो बात की बात है, काल्पनिक होंगे, तो इस तरह की उनकी प्रकृति होगी, वो वास्तविक नहीं होंगे। तो ये तीन कंडीशन है। जो भी आपको सवाल दे रखा हो उसमें अगर आपको मूलों की प्रकृति पूछी है तो आप इस तरह से डायरेक्ट ही उनके मूलों की प्रकृति बता सकते हैं। उसके बाद यदि मूल ज्ञात करने हो तो आप वो ज्ञात भी कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ मूलों की प्रकृति अगर बतानी हो उसके लिए आप बिना हल किए, यानी पहले हल करो फिर बताओ, इससे अच्छा आप डायरेक्ट डिस्क्रिमिनेंट यानी b square minus 4ac को चेक करके आप ये बता सकते हो कि इनके मूल जो है वो वास्तविक है या काल्पनिक है, इस प्रकार से। ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, ये तो हमने समझ लिया। अब हम लेते हैं एक एग्जाम्पल, ताकि एग्जाम्पल से हमारे जो है कहानी बिल्कुल क्लियर हो जाए। सबसे पहले मैं आपको बिल्कुल एक simple सा एग्जाम्पल बताता हूँ। x square plus 8x plus 12 is equal to 0। ये मैंने एक द्विघात समीकरण लिए, बिल्कुल simple सी, बिल्कुल आसान सी, ताकि आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आए। ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मेरे को मूलों की प्रकृति ज्ञात करनी है, कैसी होगी, और फिर इसकी जांच भी मैं करूँगा कि क्या मूलों की प्रकृति जो है वो सही आई है या नहीं आई। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले क्या करूँगा, ए बी सी के मान निकालूंगा। तो अब देखो यहाँ पे ए क्या होता है, ए होता है एक्स स्क्वायर के साथ में जो संख्या है वो। तो एक्स स्क्वायर के साथ में कितनी संख्या है, कोई संख्या नहीं है, तो एक्स स्क्वायर के साथ में एक संख्या है, तो ए का मान हो गया 1।
बी की बात करूँ तो x के साथ में जो संख्या होती है, x के साथ में संख्या है 8, तो यहाँ होगी b का मान 8। c के बाद बात करूँ तो c होता है अचर पद, तो c एक का मान यहाँ पे कितना हो गया 12। a बराबर 1, b बराबर 8, c बराबर 12। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, d की वैल्यू चेक करूँगा। d यानी डिस्क्रिमिनेंट जो होता है b square minus 4ac, इसको मैं हल करूँगा। करो, देखो b का मान यहाँ पे कितना है 8, तो यहाँ पे मैं करूँगा b square यानी 8 का स्क्वायर माइनस 4 इंटू ए का मान 1 इंटू सी का मान 12, 8 स्क्वायर माइनस 4ac, ठीक है। b का स्क्वायर यानी 8 का स्क्वायर रख दिया, माइनस 4 इंटू ए इंटू सी, ए और सी के मान रख दिए 1 और 12। अब इसको मैं हल करूँगा तो 8 का स्क्वायर कितना होता है, 8 का स्क्वायर होता है 64 यानी कि 64 माइनस 4 इंटू 1 इंटू 12, तो 4 एकम 4, 4 इंटू 12, 12 चौक 48, ये आ गया 48। इसको जब मैं हल करूँगा तो मेरे पास कितना आएगा, 14 में से 8 गए 6, इधर हो गया 5, 5 में 4 गए 1, 16 आएगा मेरे पास। कितना आएगा 16। और जो 16 की वैल्यू है वो क्या है, 0 से बड़ी है, यानी ये क्या है ग्रेटर देन 0। 16 की वैल्यू क्या है, 0 से बड़ी, ग्रेटर देन 0। तो इसका मतलब b square minus 4ac जो मैंने निकाला वो क्या आ गया, ग्रेटर देन 0, ग्रेटर देन 0 आ गया। It means क्या होगा, b square minus 4ac के जो मान है वो क्या होंगे, वास्तविक और असमान होंगे, यानी वास्तविक मान आएंगे और दोनों अलग अलग आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस निष्कर्ष पर पहुँचा हूँ कि इसके जो मूल आएंगे वो क्या आएंगे, वास्तविक यानी कि रियल नंबर, और दोनों मूल क्या होंगे, असमान होंगे। ये मेरा आगे मूलों की प्रकृति, ठीक है। अब क्या वास्तव में ये है, हम इसकी जांच भी करते हैं, इसको हल करके क्या वास्तव में इसके मूल जाएंगे वो यही आएंगे। चलो हम चेक कर लेते हैं। समीकरण जो थी x square plus 8x plus 12 is equal to 0, इसको मैं एक बार दोबारा यहाँ लिख लेता हूँ, x square plus 8x plus 12 is equal to 0, और इसको मैं श्रीधराचार्य फॉर्मूले से हल करता हूँ। किससे हल करता हूँ, श्रीधराचार्य फॉर्मूले से। श्रीधराचार्य फॉर्मूले था x is equal to minus b plus minus root में b square minus 4ac upon 2a, ठीक है। यहाँ पर जब भी आप इस सूत्र को लिखो तो थोड़ा सा मैंने गलती कर दी लिखना में, ये जो मेन बट्टा है इसके आगे बराबर लगाना और x यहाँ लिखना, वो ज़्यादा सही रहता है। अब इसको हल करो तो ABC के मान तो वही है, तो यहाँ पर आप ध्यान से देखो माइनस है, पहले तो ये जो बट्टा है वो मैं बट्टा लिखूंगा, माइनस का माइनस b मैं लिखूंगा, कितना है b का मान 8, b का मान आ गया 8, प्लस माइनस रूट में यहाँ पर मेरे को लिखना है b square minus 4ac। तो b square minus 4ac का मान याद करो, आपने पहले ज्ञात किया है मूलों की प्रकृति निकालने में। तो जब भी आप किसी भी सवाल में अगर मूलों की प्रकृति पहले निकालो तो b square minus 4ac की जो वैल्यू है वो आपने पहले से सॉल्व की हुई होगी। ये देखो हमने पहले से ये सॉल्व कर रखा है b square minus 4ac, तो इसकी जो वैल्यू कितनी आई 16। तो आप वहाँ उसको दोबारा हल करने की बजाय आप डायरेक्ट यहाँ पर क्या लिख सकते हो, 16 लिख सकते हो। आई बात समझ में? या इसको दोबारा रखोगे तो भी मान 16 ही आएगा, लेकिन पहले जब हमने कैलकुलेशन कर रखी है तो उसको दोबारा ना करके मैंने डायरेक्ट यहाँ पे क्या लिख दिया 16।
अपॉन में 2 इंटू ए की वैल्यू है 1, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया 1। अब मैं इसको हल करूँगा तो -8 प्लस माइनस 16 यानी 16 का रूट, 16 का जब रूट करोगे, वर्गमूल करोगे तो वो आएगा 4 और बट्टे में 2 1 2। ठीक है, अब यहाँ पर प्लस भी है और माइनस भी है, तो मैं एक बार प्लस लूँगा और एक बार माइनस लूँगा। जब मैं प्लस लेके हल करूँगा तो एक मान आ जाएगा, माइनस लेके हल करूँगा तो दूसरा मान आ जाएगा। पहले मैं प्लस लेके हल करता हूँ तो माइनस तो पड़ा ही है, प्लस 4 बट्टे में 2, और यहाँ पर मैं क्या लूँगा, -8 है ही, -4 और बट्टे में 2। x की एक वैल्यू ये आ जाएगी, x की दूसरी वैल्यू ये आ जाएगी, यहाँ पर भी बराबर में x चल रहा है। ठीक है, अब इसको हल करते हैं। देखो यहाँ पर एक माइनस का एक प्लस का, प्लस माइनस घटा होगी, 8 में से 4 के 4 बट्टे में 2, इस 4 के सामने निशान आएगा बड़ी संख्या का, बड़ी संख्या माइनस किया तो माइनस का 4, बट्टे में 2 है काटोगे तो 2 दूनी 4, आगे माइनस है यानी कि माइनस का 2। x की वैल्यू क्या आ गया आपके पास, sorry x is equal to क्या आ गया, माइनस का 2, ये आपके पास वैल्यू आ गई -2। ठीक है, और यहाँ पर जब आप हल करोगे तो आपने माइनस लिया, -8 और -4, 8 और 4 12, क्योंकि दोनों माइनस के हैं जुड़ेगी तो -12 बट्टे 2, इसको जब हल करोगे तो कितना आ गया माइनस के 6, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई माइनस के 6। अब यहाँ पे देखो -6 और -2 दोनों ही वास्तविक संख्याएं हैं, हमें पता था कि संख्या कैसी आएगी, वास्तविक आएगी, और दोनों ही असमान हैं, अलग अलग हैं, तो देखो हमें पता था कि अलग अलग आएगी, तो ये इस तरह से हमने पहले ही इसकी प्रकृति चेक कर ली। उसके बाद अगर आपको मूल निकालने भी हैं तो इस तरह से हम अलग अलग ज्ञात कर सकते हैं। ज़्यादा मेहनत नहीं होगी क्योंकि जो b² minus 4ac को सॉल्व करने का टाइम था वो आपका बच गया, तो इस तरह से ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं आएगी। ठीक है, तो ये एक एग्जाम्पल था simple सा। अब आप कहोगे कि सर ये तो बिल्कुल simple एग्जाम्पल है, थोड़ा सा हार्ड एग्जाम्पल लेके बताओ, तो मैं आपको एक एग्जाम्पल और लेके बता देता हूँ, बाकी आप अलग अलग करना बिल्कुल ईजिली आप कर सकते हो। एक और एग्जाम्पल मैं यहीं ले लेता हूँ, अलग से पेज खराब नहीं करता। मैंने लिखा 2x² plus 9x minus c is equal to 0। Suppose मैंने ये कोई इक्वेशन ली 2x² plus 9x minus c is equal to 0, ये द्विघात समीकरण है। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ए बी सी के मान निकाल लूँगा। ए की वैल्यू क्या होगी, जो एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में होता है वो ए, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में है 2, तो ये हो गया 2। बी होता है जो एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है वो, तो बी हो गया यहाँ पे कितना 9। और सी होता है जो अचर पद है वो, तो सी यहाँ पे कितना है, अब देखो सी यहाँ पे माइनस का 6 है, क्योंकि माइनस जो रूप होता है स्टैंडर्ड फॉर्म में यहाँ प्लस होता है, यहाँ पर माइनस है, इसका मतलब ये -6 की इस संख्या के साथ है, तो सी की वैल्यू क्या होगी -6। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, डी की वैल्यू फाइंड करेंगे। डिस्क्रिमिनेट डी की वैल्यू होती है b² minus 4ac।
रखो। b की वैल्यू कितनी है 9, तो यहाँ पे मैं करूँगा 9 का स्क्वायर माइनस 4 इंटू a की वैल्यू 2 और इंटू c की वैल्यू -6। अब मैं इसको हल करूँगा तो 9 का स्क्वायर 81। अब यहाँ पर देखो इन तीनों की मल्टीप्लाई होगी, तो मल्टीप्लाई में एक माइनस तो ये रहा और एक माइनस ये रहा, जब इनकी मल्टीप्लाई होगी तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। 4 इंटू 2 8, 8 इंटू 6 48, ये आ गया 48, और दोनों प्लस के आगे जोड़ दो, 8 1 9, 8 4 12, 129। अब 129 क्या है, आपके पास पॉजिटिव वैल्यू है, तो इसका मतलब ये भी ग्रेटर देन 0 है, ग्रेटर देन 0 है मतलब इसके मूल भी क्या होंगे, वास्तविक होंगे और असमान होंगे। इसके मूल भी क्या होंगे, वास्तविक और असमान होंगे। तो यहाँ पर भी देखो, जब आप इसको हल देखना चाहो तो आप इसको हल करके देख सकते हो, जो मूल आएंगे वो वास्तव में वास्तविक आएंगे और असमान आएंगे। तो इस प्रकार आप बिना इक्वेशन को हल किए, बिना द्विघात समीकरण को हल किए उसके मूलों की प्रकृति बता सकते हो कि उसके मूलों की प्रकृति कैसी होगी। तो ये था आज का वीडियो, इसके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़रूरी है ये, ताकि आप आराम से देख सको, जांच कर सको, बहुत आसान भी है। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने आज की वीडियो में समझाने का प्रयास किया वो आपको ज़रूर समझ में आया होगा। वीडियो में कहीं पर भी कोई डाउट हो तो ज़रूर आप कमेंट करके पूछिए ताकि हम आपका डाउट क्लियर कर सकें। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, सभी दोस्तों को शेयर कीजिए, एक या दो बार ज़रूर वीडियो को देखिए ताकि हर प्रकार से आपके जो वीडियो है, वीडियो में जो भी मैंने समझाने का प्रयास किया है वो आपके बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो और अच्छा लगे तो लाइक करके अपने सभी दोस्तों को वीडियो को शेयर कर दो ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।